कुछ टाइम पहले मैंने एक ज़बरदस्त फ़िल्म रेकमेंड की थी goodnight mommy एक ऐसी कहानी जो शरीर तो क्या उसके अंदर चुप बैठी आत्मा को भी ज़ोर का झटका दे सकती है। आज मैं उस फ़िल्म का बाप ढूंढ कर लाई हूँ, एक ऐसी कहानी जिसको सुनते वक्त दोनों आँख और कान खुले रखना 101 परसेंट इम्पॉसिबल है। सेफ्टी वार्निंग कमज़ोर दिल वाले बंदे इस फ़िल्म और Video दोनों से 100 किलोमीटर दूर रहना। I am very serious मज़ाक बिल्कुल नहीं है, वरना जान पे बन सकती है। बारी है Video सीरीज़ की फ़िल्म नंबर नौ से मुलाकात करने की, raw, जिसको शायद मैं दुनिया की सबसे डिस्टर्बिंग फ़िल्म का टाइटल दे सकती हूँ। ऐसी कहानी जिसको देखना तो दूर सोचकर ही पेट में गुड़गुड़ शुरू हो जाती है। फ़िल्म की शुरुआत एक खतरनाक कार एक्सीडेंट से होती है, जिसमें जानबूझकर रोड के साइड चलने वाला कोई बंदा गाड़ी के सामने छलांग मार देता है, जिससे कार आउट ऑफ़ कंट्रोल होकर पेड़ से टकरा जाती है। बस इस एक्सीडेंट वाली इन्फॉर्मेशन को अच्छे से याद रखना, Video में आगे तुमको कहानी समझने के लिए इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी। फिर एंट्री होती है अपनी फ़िल्म की लीड कैरेक्टर की, जस्टिन, एक प्यारी भोली भाली मासूम सी लड़की जो स्कूल खत्म करके कॉलेज लाइफ में एंट्री मारने की तैयारी कर रही है। इससे जुड़ी एक खास बात है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है, ये बंदी अपनी फ़ूड हैबिट्स को लेकर काफ़ी सीरियस है। मतलब प्लेट में सिर्फ़ वेजिटेरियन खाना मंगता है, अगर नॉनवेज खाओगे तो ये वहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाएगी। कॉलेज में जस्टिन का स्वागत कुछ सीनियर्स करते हैं अपने खास तरीके से। देर रात सभी जूनियर्स को नींद से उठाकर ज़बरदस्ती एक लाइन में खड़ा किया जाता है और एक सीक्रेट रूम की तरफ़ बढ़ने का ऑर्डर मिलता है। लेकिन हकीकत में ये कोई रैगिंग वगैरह नहीं है, ये एक ट्रेडिशन है कॉलेज का जो कई सालों से चला आ रहा है, जिसमें सीनियर्स अपने जूनियर्स को पहली रात कॉलेज में पार्टी थ्रो करते हैं। यहाँ पे फ़िल्म की सेकंड कैरेक्टर की एंट्री होती है एलेक्स, जो रिश्ते में जस्टिन की बड़ी बहन लगती है और कॉलेज में जूनियर की सीनियर। ये अपनी बहन को कॉलेज के खतरनाक रिचुअल के बारे में बताती हैं, जिसमें पूरे बैच का फोटोशूट होगा, लेकिन शरीर पे एक ताजे ताजे नए नवेले डेड जानवर का खून डाला जाएगा। तो बस अगले दिन एक घोड़े को ज़बरदस्ती पकड़कर टेबल पे लिटाकर उसको सेक्रीफाइस करने की तैयारी शुरू हो जाती है। ऊपर वाले रिचुअल के साथ एक शर्त और है, जिसे मानने से जस्टिन साफ़ इनकार कर देती है। एक ग्लास दारू के साथ रैबिट के मीट का एक छोटा सा टुकड़ा खाना है। अब लड़की वेजिटेरियन ठहरी, लेकिन बड़ी बहन करती है ज़बरदस्ती और मुँह में मीट का टुकड़ा डालकर जस्टिन को सीनियर्स के पनिशमेंट से बचा लेती हैं। बस यहाँ से कहानी धीरे धीरे पलटना शुरू हो जाती है, जब अगली सुबह जस्टिन अपने शरीर पे काफ़ी सारे रेड निशान देखकर घबरा जाती है, जैसे मानो पूरी बॉडी पे कुछ अजीब सा reaction हो गया हो। लेकिन सिर्फ़ बाहर नहीं, शरीर के अंदर भी काफ़ी कुछ गड़बड़ है, क्योंकि वो जस्टिन जो नॉनवेज के नाम तक से दूर भागती थी, वो कॉलेज कैंटीन से मीट बर्गर चुराने की कोशिश करती है। तो कभी अपने रूममेट के साथ किसी रेस्टोरेंट के बाहर बैठकर मस्त मीट सैंडविच का स्वाद चखती है। और तो और जब एक रात रूममेट भैया गहरी नींद से बाहर आते हैं तो लड़की को फ्रिज के सामने बैठा पाते हैं जो मीट ढूँढने की कोशिश कर रही होती है। अब ये जो भूख है नॉनवेज की, वो इस लेवल तक पहुँच जाती है कि खाने को जब कुछ नहीं मिल पाता तो जस्टिन फ्रस्ट्रेशन और पागलपन में अपने खुद के बाल खाना शुरू कर देती है। फाइनली जब बात हद से आगे बढ़ जाती है तो बड़ी बहन एलेक्स को सब कुछ बताकर जस्टिन उसके रूम में रात गुजारने का मन बनाती है। लेकिन यहाँ होता है एक अजीबोगरीब हादसा, जब सीजर से खेलते वक्त गलती से बड़ी बहन की उंगली कट जाती है और जब उसको होश आता है तो जस्टिन उस उंगली का खून चूसकर उसका मांस खा रही होती है। पर सबसे शॉकिंग बात यह कि एलेक्स इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताती और चुपचाप अपनी छोटी बहन को लेकर कॉलेज से बाहर एक सुनसान रोड के साइड में बैठ जाती है। कुछ देर बाद उसी रास्ते से कार गुजरती है और एलेक्स उसके सामने जंप मार देती है, जिसकी वजह से कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें एक बंदा तुरंत मर जाता है तो दूसरा बेहोशी में तड़पने लगता है। तब आता है फ़िल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट, जब जस्टिन नहीं, खुद एलेक्स उस गाड़ी में घुसकर तड़पते हुए लड़के के सर से मीट निकालकर खाने लगती है। इन शॉर्ट ये दोनों बहनें कैनिबल ईटर हैं मतलब वो शैतान जो इंसान का मांस खाते हैं। इसके आगे क्या हुआ? जस्टिन और एलेक्स का फ्यूचर किस तरफ़ बढ़ने वाला है? और ये रोड साइड मर्डर्स के बारे में पुलिस कभी कुछ पता लगा पाएगी या नहीं? अगर इन सवालों के जवाब तुम्हें खुद ढूँढने हैं तो फ़िल्म देख लेना और Video को इधर ही टाटा बाय बाय बोल दो। लेकिन मेरे शब्दों में एंडिंग सुनना चाहते हो तो welcome back spoiler warning screen पे आ गई होगी। एक बार फिर से कॉलेज में नए ट्रेडिशन की शुरुआत होती है, जिसमें सीनियर्स अपने जूनियर्स को पेंट में डुबो के एक दूसरे के साथ कुछ वाइल्ड रिस्की टाइप चैलेंज करने का ऑर्डर सुनाते हैं। जस्टिन को ब्लू पेंट में भिगाकर एक दूसरे लड़के के साथ रूम में बंद कर दिया जाता है, जिसके शरीर पर पीला रंग लगा हुआ है। चैलेंज ये कि कमरे से बाहर निकलने को तभी मिलेगा जब ये दोनों रंग आपस में मिलकर ब्लू येलो को ग्रीन में बदल देंगे। इसके बाद जस्टिन उस लड़के के काफ़ी नज़दीक आती है और दोनों फ़िज़िकल होने की कोशिश करते हैं। लेकिन ठीक कुछ मिनट बाद वो लड़का कमरे से चिल्लाता हुआ बाहर निकलता है, क्योंकि जस्टिन हँसी मज़ाक में लड़के के होठ का टुकड़ा खा लेती है, जिससे पूरे कॉलेज के सामने उसका सीक्रेट रिवील हो जाता है और सब लोग उसको हैरानी से देखने लगते हैं। इस सबसे काफ़ी डिस्टर्ब हो चुकी जस्टिन को सहारा मिलता है उसके रूममेट एड्रियन का, जो बाकी सबसे अलग इस लड़की से दूर नहीं, बल्कि उसके पास आना चाहता है। बस फ़िल्म में रोमांस की शुरुआत हो जाती है, लेकिन इसी बीच जस्टिन जब एड्रियन के करीब होती है तो उसको काट कर उसका मांस खाने का ख्याल दिमाग पे हावी होने लगता है। लेकिन वो खुद अपना हाथ काट लेती है और अपने अंदर छुपे बैठे जानवर को शांत कर देती है। बस यहाँ से शुरुआत होती है फ़िल्म के हॉन्टिंग और दिल दहलाने वाले क्लाइमेक्स की, जब जस्टिन एक कॉलेज पार्टी में शराब पीकर होश खो देती है और उसकी बहन जानबूझकर उसको एक डेड बॉडी के पास ले जाकर बिठा देती है और उसका अजीब सा Video शूट करके पूरे कॉलेज में फैला दिया जाता है मज़ाक उड़ाने के लिए। फिर होती है दोनों बहनों में पूरे कॉलेज के सामने एक जानलेवा लड़ाई, जिसमें दोनों एक दूसरे को नोच नोच कर खाना शुरू कर देती हैं। जब जस्टिन के गाल का टुकड़ा एलेक्स के मुँह में जाता है तो होश वापस आते हैं। फाइनली दोनों बहनें एक दूसरे को माफ़ करके सोने चली जाती हैं। फिर आती है अगली सुबह जब जस्टिन अपने बिस्तर में आँखें खोलती है और बगल में सो रहे एड्रियन को देखकर सब कुछ फालतू बातें भूल जाती है। लेकिन जैसे ही चादर हटता है, एड्रियन का कटा हुआ पैर दिखाई देता है। सिर्फ़ खून ही खून, बंदा काफ़ी टाइम पहले ही मर चुका था। खुद को मिरर में देखकर, अपने मुँह पे लगा हुआ खून देखकर जस्टिन समझ जाती है कि उससे गलती हो गई है। तभी पैर में पड़ी एक रॉड दिखाई देती है जिसमें खून लगा होता है। फिर आता है फ़िल्म का अगला ट्विस्ट, जब उसी रूम में जस्टिन की बड़ी बहन एलेक्स एक कोने में चुपचाप बैठी होती है और उसका मुँह पूरी तरह खून से लाल होता है। मतलब एड्रियन का खून जस्टिन ने नहीं, एलेक्स ने किया था, वो भी इसी रॉड की मदद से। बस फिर क्या, एलेक्स पहुंच जाती है कॉलेज से सीधा जेल और जस्टिन वापस अपने घर, जहां पापा से एक डिस्कशन के दौरान फिल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट सामने आता है। पापा की बात माने तो जस्टिन को शर्मिंदा फील करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो इस बीमारी की अकेली शिकार नहीं है, ये काफी टाइम से उनके परिवार में घुस चुकी है। इसके बाद जब पापा अपनी शर्ट खोलते हैं तो बॉडी पे अलग अलग जगह मांस के टुकड़े गायब दिखाई देते हैं। मतलब सिर्फ जस्टिन या एलेक्स नहीं, इन दोनों की मम्मी भी कैनिबल ईटर हैं जो धीरे धीरे अपने पति को थोड़ा थोड़ा करके खाती रहती हैं। तो दोस्तों कहानी खत्म, फुल स्टॉप, दी एंड। अब बताओ कितने लोगों ने स्टार्टिंग कार क्रैश वाले सीन से ये अंदाजा लगा लिया था कि इसका कनेक्शन जस्टिन के साथ जरूर होगा। वो लोग भी कमेंट जरूर करना जो इस धोखे में फंस गए थे कि जस्टिन ने खुद अपने रूममेट का शिकार किया था और उसके पैर को चबाकर अपनी भूख मिटाई थी। अब सच सच बताना, ऐसी कहानी सुनी है कभी? मैंने तो बिल्कुल नहीं, और यकीन मानो मैं शर्त लगा सकती हूँ पूरी फिल्म तुम बिना आंखें बंद किए नहीं देख सकते। चैलेंज है मेरा, बोलो है हिम्मत, लिख कर बताओ नीचे। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। टेक केयर, बाय बाय।